Hello everyone, मैं मिथुन शिंग, स्वागत करता हूँ आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी, बहुत अच्छे होंगे, सबसे पहले आपको यहाँ से कुछ images दिखाई पड़ रहे होंगे, अब यह images क्यों दिखाई पड़ रहे हैं, क्योंकि यह winners है, जी हाँ, question of the day का इनोंने सही सही answer क रहा है, इसलिए इनके नाम यहाँ पर दिख रहे हैं, अगर आप अपना नाम देखना चाहते हो, आगे आने वाले वीडियो में, तो आपको question of the day का answer करना है, पूरी वीडियो देखिएगा, question of the day बीच में पूछा जाएगा, आपको इसका answer करना है, और अगले वीडियो मे जैसे जैसे exam नज़िक आता जाएगा, और भी frequently वीडियो मिलते रहेंगे, अगर आपने notes बगेरा तयार कर लिए हैं, खुद से, तो फिर आप मेरे notes मत खरी दिए, अगर आपने notes खुद से नहीं तयार किया है, तो definitely आप 20 दिनों में क्या पढ़ने वाले आपको नहीं पता ह और वहां से आप paper के बारे में inquiry कर सकते हो, दो medium मैंने बता दिया, तो चलिए, आज के class को start करते हैं, अब बिना किसी देर के, तो देखिए, पहला question आपके सामने ये रहा, what is the projected rate of GDP, देखिए, GDP growth जो इंडिया की रहने वाली है, इंडियन economy की रहने वाली है, financial year 2021 और 2022 के comment box में कर दो, IMF का full form क्या है, निचे comment करके आप लोग बताइएगा, आगे बढ़ेंगे, और यहां से आप देख सकते हो, IMF ने जो है, 9.5 जो है, growth rate के लिए, अनुमान लगाया है, आगे बढ़ेंगे, अगले question के लिए, next question आपके लिए ये रहा, who has been awarded the लाल बहादूर सास धरनी, या फिर डॉक्टर, A.R. मालेश्वर, डॉक्टर नरेश्त्रिहान या रंदीप कुलेरिया, तो देखी, यहां पर न, answer आप देख सकते हो, वाइस प्रेसिडेंट वैंकेया नाइडू, वैंकेया नाइडू ने चो है, दिया है, और इसे दिया है कि इसे, डॉक्टर रंदीप को, और रंदीप जो है, क्या है, A.I.I.M.S. के डारेक्टर रह चुके हैं, actually है यह अभी, right now, तो answer आपका क्या होगा, रंदीप गुलेरिया जो है, right answer हो जाएगा, यानि कि आप जो है, यह रंदीप ही है, मैं रनवीर समझ रहा था, रंदीप गुलेरिया और इन देखिए, यह जो union ministry है, इसने क्या किरा है, गोरखा representative के साथ बात करनी शुरू करी है, उसे जो है include करना चाहते है, मुख्यधारा में, तो वारता शुरू करी है, तो देखिए, यह किस state से, जो है, यह बात है, किस state के लिए है, उडिसा के लिए, वेस्ट बंगाल के लिए, यह असाम के लिए, यह जारकंड के लिए, तो देखिए, आपको जो है, गोरखा representative मिलेंगे, कहां पर, यहां पर आप देख सकते हो, वेट ए मिनिट मैं आपको दिखा दू, दार्जलिंग हील्स, यानि कि यह कहां पर बात हो रही है, वेस्ट बंगाल में यह जो है, आपको PCF का जो, यह full form है, यहां पर आप देख सकते हो, इसे, आपको बस यह बताना है, कि Indian government ने जो PCF के लिए कौन सा दर्जा, इसे कौन सा status दिया है, इसे कौन सी company में include किया है, नवरतन, लगूरतन, महारतन या भारतरतन, तो देखिए, यहां पर आपको राइट आंसर दिख ज देखिए, इसका जो राइट आंसर होगा, वो होगा, आपसे नंबर C के साथ आपको जाना है, आगे बढ़ेंगे, अगले question के लिए, अगला question आपके सामने यह रहा, विच इंडियन स्टेट और UT launched a patrolling operation named operation star, देखिए, operation जो सतर्क है, एक लिए मैं star पढ़ लिया, इसे, operation सत सतर्क जो है, बिहार में, उतर परदिस में, निउ डेली में यह गोवा में सुरू किया गया है, तो देखिए, इसका जो राइट आंसर होगा न, सतर्क जो है, यह डेली में सुरू किया गया है, और इसमें जो है, operation वगएरा किया जाएगा, मौक रिल वगएरा किया जाएग 14 October को 13 October को या October के दूसरे बुधवार को या October का दूसरा गुरुवार यानि कि 2nd Thursday of October तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहां से देखिए 14 October को यह अब्जर्व किया जाता है यानि कि आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा यह जाएगा यहां से आप देख सकते हो option number जो है भी हो जाएगा चलिए भी के साथ आपको जाना है अगले question कि और हम लोग बढ़ेंगे next question आपके सामने यह रहा which animal species is called as a धोले देखिए धोले जो है किसे कहा जाता है ACI जंगली कुत्ता को लकडवग्गा को एडवॉल्फ को या अपरी की हाती को तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा धोले जो है next question आपके सामने यह रहा आपको यह बताना है who has been appointed as the new advisor to prime minister नरेंद्र मोदी नरेंद्र मोदी के नया सलाकार जो है वो कौन है राजेस भूसन संजे सामराव धात्रे अमीत खरे या फिर बिनोत कुमार पॉल तो इसका जो राइट आंसर होगा आप यहां से इनकी image देख सकते हो यह है former IB and higher education secretary अमीत खरे इनको जो है appoint किया गया है advisor to prime minister तो यह मोदी जी को सलादिया करेंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है तो चलिए the quick points of the day की बारी है who has been appointed the new secretary of ministry of earth science recently तो देखिए M. रभी चंदरन को जो है ministry of earth science recently बनाया गया है आगे बढ़ेंगे आपको यहां पर दिखाई पड़ा होगा अगला question which country has recently unveiled the world's first automatic driverless train तो देखिए जर्मनी ने क्या क्या है बिना train के जो है बिना driver के जो है train चलेगी बिना local pilot के train चलेगी जर्मनी ने यह शुरुआत कर दी है who has recently become the youngest player in the world to score an ODI century तो एमी हंटर चिनों ने क्या किया है सबसे कम उम्र में ODI में century लगा दी है यह question बहुत important है प्लीज इसे note down कर लिजे और question of the day की बारी आ गई है मैं question of the day आपके सामने पूछने वाला हूँ आपको बस यह बताना है कि इंडिया के raw के अभी जो है chief कौन है यह पहला question इसका जो answer को comment box में करना है raw के chief कौन है comment box में आप लोग इसका जबाब देंगे चलिए thank you so much for watching this video have a good day